My self Varun Kumar यह वीडियो इंटर क्लास के लिए है। चैप्टर का नेम है वंशागति का आणविक आधार और इस टॉपिक है डीएनए के कार्य, ठीक है, फंक्शन ऑफ डीएनए। डीएनए का अनुवांशिक पदार्थ होता है जो इन्फॉर्मेशन को जनरेशन टू जनरेशन पहुँचाने का कार्य करता है। यह कोशिकाओं की क्रियाओं, वृद्धि, विभाजन, संरचनात्मक प्रोटीन के संश्लेषण को नियंत्रित करता है। नेक्स्ट, यह एंजाइमी प्रोटीन के निर्माण को नियंत्रित करके उपापचयी क्रियाओं पर नियंत्रण नियंत्रित रखता है और एंजाइम जीवन की समस्त उपापचयी क्रियाओं का नियमन करता है। डीएनए प्रोटीन संश्लेषण की सूचना एमआरएनए द्वारा राइबोसोम में भेजता है, जहां पर प्रोटीन का निर्माण होता है। डीएनए क्रोमेटिन जाल का अधिकांश भाग बनाते हैं। डीएनए द्वारा ही जीवों में उत्परिवर्तन यानी म्यूटेशन होते हैं, क्योंकि जीन न्यूक्लिक एसिड के ही बने होते हैं। नेक्स्ट है क्रॉसिंग ओवर में रिकॉम्बिनेशन यानी पुनर्संयोजन द्वारा जातियों में विभिन्नताएं उत्पन्न करता है। डीएनए के जो बेस पेयर है में परिवर्तन के फलस्वरूप जीन में म्यूटेशन होता है, उत्परिवर्तन होता है। कोशिकाओं के विकास के समय इनमें विभेदन उत्पन्न करता है। किसी कोशिका विशेष में कुछ ही जीन क्रियात्मक बने रहते हैं। यह कोशिका को विभिन्न संरचना एवं क्रियाओं की क्षमता प्रदान करता है। नेक्स्ट है, युवा अवस्था से मृत्यु तक के विकास को नियंत्रित करता है, जिसे इंटरनल क्लॉक कहते हैं। ठीक है, इस आधार पर कहा जा सकता है कि विकासीय संबंध के निर्धारण में डीएनए और प्रोटीन की विशेष भूमिका होती है। क्लियर, समझ में आ गया?